नमस्कार अभी आप सुनने जा रहे हैं मनु भंडारी जी द्वारा लिखित कहानी सयानी बुवा मेरा नाम मनोज भाटिया है चलिए शुरू करते हैं कहानी सयानी बुवा सब पर मानो भुवा जी का व्यक्तित्व हावी है सारा काम वहाँ इतनी विवस्ता से होता जैसे सब मशीने हो जो कायदे में बंदी बिना रुकावाट अपना काम किये चली जा रही हैं ठीक पांच बजे सब लोग उठ जाते फिर एक गंटा बाहर मैदान में टहलना होता उस नो भचते ही नहाना शुरुग होता जो कपड़े बुवा जी निकाल दें वही पहनने होते हैं फिर कायदे से आकर मेज पर बैठ जाओ और खाकर काम पर जाओ सयानी बुवा का नाम वास्तव में ही सयानी था या उनके सयाने पन को देखकर लोग उन्हें सयानी कहने लगे थे सो तो मैं आज भी नहीं जानती पर इतना अवश्य कहूंगी कि जिसने भी ये नाम रखा वह नामकरन विद्या का अवश्य पार की रहा होगा बच्पन में ही वे समय की जितनी पाबंध थी अपना समान संभाल कर रखने में जितनी पटू थी और विवस्ता की जितनी कायल थी उसे देखकर चकित हो जाना पड़ता था कहते हैं जो पैंसिल वे एक बार खरीती थी वे जब तक इतनी छोटी ना हो जाती कि उनकी पकड़ में भी ना आ पाए तब तक उचसे काम लेती रहती क्या मजाल की वे कभी खो जाए या बार बार नोक तूटकर समय के पहले ही समाप्त हो जाए जो रबर उन्होंने चोटी कक्षा में खरी दी थी उसे नोवी कक्षा में आकर समाप्त किया उम्र के साथ साथ उनकी आवशक्ता से अधिक चतुराई भी प्रोड़ता धारन करती गई और फेल बुवाजी के जीवन में इतनी अधिक खुल मिल गई कि उसे अलग करके बुवाजी की कल्पना ही नहीं की जा सकती थी उनकी एक एक बात पिता जी हम लोगों के सामने उधारन के रूप में रखते जिसे सुनकर हम सभी खैर मनाया करते थे कि भगवान करें वे ससुराल में ही रहा करें वरना हम जैसे अस्त व्यस्त और अविवस्तित जनों का तो जीना ही हराम हो जाएगा ऐसी ही स्यानी बुवा के पास जाकर पढ़ने का प्रस्ताव जब मेरे सामने रखा गया तो कल्पना कीजिए मुझे पर क्या भीती होगी मैंने साफ साफ इनकार कर दिया कि मुझे आगे पढ़ना ही नहीं पर पिता जी मेरी पढ़ाई के विशे में इतने सतर्क थे कि उन्होंने समझा कर डाट कर और प्यार दुलार से मुझे राजी कर लिया सच में राजी तो कर लिया समझिये अपनी इच्छा पूरी करने के लिए बाद दे कर दिया और भगवान का नाम गुहारते गुहारते मैंने घर से विदा ली और उनके यहां पहुची इसमें संदे नहीं की बुआ जी ने बड़ा स्वागत किया पर बच्पन से उनकी ख्याती सुनते सुनते उनका जो रोद्र रूप मन परचाया हुआ था उसमें उनका वह प्यार कहां तिरोहित हो गया मैं जानी ना पाई हाँ बुआ जी के पती जिने हम भाई साब कहते थे बहुती अच्छे सोभाओ के वक्ती थे और सबसे अच्छा कोई घर में लगा तो उनकी पांच वर्ष की पुत्री अन्नु घर के इस नीरस और यंत्रचलित कारेकरम में अपने को फिट करने में मुझे जितना कश्ट हुआ और कितना अपने को काटना छाटना पड़ा यह मेरा अंतर्यामी ही जानता है सबसे अधिक तरस आता था अन्नु पर वे इस नन्नी सी उमर में ही प्रोड हो गई थी ना बच्चो का सा उल्लास ना कोई चहचाहाट एक अज्यात भैसे वे घिरी रहती थी घर के उस स्वातावरण में कुछी दिनों में नेरी भी सारी हसी-कुशी मारी गई यहों बुआ जी की गरस्ती जमें 15 वर्ष बीच चुके थे पर उनके घर का सारा सामान देखकर लगता था मानो सब कुछ अभी कल ही खरीदा हो गरस्ती जमाते समय जो कांच और चीनी के बरतन उन्होंने खरीदे थे आज भी जोंके त्यों थे जबकि रोज उनका उपयोग होता था वे सारे बरतन स्वैम खड़ी होकर साफ करवाती क्या मजाल कोई एक चीज भी तोड़ दे एक बार नोकर ने सुराई तोड़ दी थी उस छोटे से छोकरे को उन्होंने इस कसूर पर बहुत पीटा था तोड़ फोर से तो उन्हें सक्त नफ्रत थी यह बात उनकी ब पचारे भाई साब का क्या हाल होता मैं मनी मन कहा करती थी कि और चाहे जो भी हो हम सब मिट्टी के पुतले ना होकर कम से कम इंसान तो अवश्य हुए होते बुआ जी की अत्यधिक सतर्कता और खाने पीने के इत्तिक कंट्रोल के बावजूद अन्नु को बुखार आने लग गई उसे देखकर मुझे लगता मानो उसके शरीर में जोर के किटानू नहीं बुआ जी के भाय के किटानू दोड़ रहे हैं जो उसे ग्रस्ते जा रहे हैं वैं उनसे पीडित होकर भी भाय के मारे कुछ कह तो सकती नहीं थी बस सुकती जा रही थी आखिर डॉक्टरों ने कई परकार की परिक्षाओं के बाद राय दी की बच्ची को पहाड पर ले जाया जाए और जितना अधिक उसे प्रसंद रखा जा सके रखा जाए सब कुछ उसके मन के अनुसार हो यही उसका सही इलाज है पर सच पुछो तो वैचारी का मन बचा ही कहा था भाई साब के सामने एक विकिट समस्या थी बुवा जी के रहते यह संभव नहीं था क्योंकि अंजाने ही उसकी इच्छा के सामने किसी और की इच्छा चली नहीं सकती थी भाई साब ने शायद सारी बाद डॉक्टर के सामने रख दी तभी डॉक्टर ने कहा कि मा का साथ रहना ठीक नहीं होगा बुवजी ने सुना तो बहुत आनाकानी की पर डॉक्टर की राय के विरुद जाने का सहास ले ना कर सकी सो मन मार कर वहीं रही जोर चोर से अन्नू के पहार जाने की तैयारी शुरू हुई पहले दोनों के कपड़ों की लिस्ट बनी फिर जूतों के मोजों की गरम कपड़ों की और इने बिछाने के सामानों की बरतनों की हर चीज रखते समय वे भाई साब को सक्त हिदायत कर देती थी कि एक भी चीज खोनी नहीं चाहिए देखो ये फ्रॉक मत खो देना साथ रुपे की मैंने इसकी सिलाई दी थी ये प्याले मत तोड़ देना वरना पचास रुपे का सेट बिगड़ जाएगा और हाँ गिलास को तुम तुछ समझते हो उसकी परवाही नहीं करोगे पर देखो ये पंदरा बरस से मेरे पास है और कहीं खरोश तक नहीं है तोड़ दिया तो ठीक ना होगा परते कवस्तु की हिदायत के बाद वे अनुपर आई वे किस दिन किस समय क्या खाएगी इसकी सूची भी बना दी कब कितना घूमेगी क्या पहनेगी सब कुछ निश्चित कर दिया मैं सोच रही थी कि यहां बैटे बैटे ही बुवा जी ने इने ऐसा बांद दिया कि बिचारे अपनी इच्छा के अनुसार क्या खाक करेंगे सब कह चुकी तो जरा गंभीर स्वर में बोली कुछ अपना भी खयाल रखना दूज फल बराबर खाते रहना हिदायतों की इतनी लंबी सूची के बाद भी उन्हें यही कहना पड़ा जाने तुम लोग मेरे बिना कैसे रहोगे मेरा तो मन ही नहीं मानता हाँ बिना भूले रोज एक जिट्टी जरू ट्राल देना आखेर वैशन भी आ गया जब भाई साब एक नोकर और अन्नु को लेकर चले गए बुवजी ने अन्नु को कूप प्यार किया रोई भी उनका रोना मिरे लिए नई बात थी उसी दिन पहली बार लगा कि उनकी भेंकर कठोड़ता में कहीं कोमलता भी छिपी है जब तक तांगा दिखाई देता रहा वै उसे देखती रही उसके बाद कुछ शन निर्जीव सी होकर पढ़ी रही पर दूसरे ही दिन से घर फिर वैसे ही चलने लगा भाई साब का पत्र रोज आता था जिसमें अन्नु की तबियत के समचार रहते थे बुआ जी भी रोज एक पत्र लिखती थी जिसमें अपनी उन मोखिक हिदायतों को लिखित रूप से दुरा दिया करती थी पत्रों की तारिक में अंतर रहता था बाद शायद सब में वही रहती थी मेरे तो मन में आता कि कह दूँ बुआ जी रोज पत्र लिखने का कश्ट क्यों करती है भाई साब को लिख दिया कीजिए कि एक पत्र गत्ते पर चिपका कर पलंग के सामने लटका लें और रोज सवेरे उठकर पढ़ लिया करें पर इतना सहास कहां था कि ये बात कह सकूं करीब एक महीने के बाद एक दिन भाई साब का पत्र नहीं आया दूसरे दिन भी नहीं आया बुआ जी बड़ी चिंतित हो उटी उस दिन उनका मन किसी भी काम में नहीं लगा घर की कसी कसाई व्यवस्ता कुछ शितिल सी मालूम होने लगी तीसरा दिन भी निकल गया अब तो बुआ जी की चिंता का पार नहीं रहा रात को वे अपने कमरे में आकर सोई पर सारी रात धुस्वप्न देखती रही और रोती रही मानो उनका वर्षों से जमा हुआ नारित तो पिघल पड़ा और अपने पूरे वेक के साथ पहरा आता वे बार-बार कहती कि उन्होंने स्वप्न में देखा है कि भाई साब अकेले चले आ रहे हैं अन्नू साथ नहीं हैं और उनकी आँखें भी लाल हैं और वे फूट-फूट कर रो पड़ती मैं तरा-तरा से उन्हें आश्वासन देती पर बस वे तो कुछ सुनी नहीं रही थी मेरा मन भी कुछ अन्नू के खयाल से कुछ बुआ जी की एदशा देख कर बड़ा दुखी हो रहा था तबी नोकर ने भाई साब का पत्र ला कर दिया बड़ी व्यगरता से कांपते हाथों से उन्होंने उसे खोला और पढ़ने लगी मैं भी सांस रोक कर बुआ जी के मूँ की और देख रही थी कि एका एक पत्र फैक कर सिर पीटती बुआ जी चीक कर रो पड़ी मैं धक रह गई आगे कुछ सोचने का सहास ही नहीं होता था आखों के आगे अन्नू की भोली सी ननी सी तस्वीर खूम गई तो क्या अब अन्नू सच्वुशी संसार में नहीं है ये सब कैसे हो गया मैंने सहास करके भाई साब का पत्र उठाया लिखा था प्रिये सियानी समझ में नहीं आता किस परकार तुमें ये पत्र लिखों किस मुझ से तुमें ये दुखत समचार सुनाओं फिर भी रानी तुम इस चोट को धहरे पूर्वक सह लेना जीवन में दुख की घड़ियां भी आती है और उन्हें सहस पूर्वक सहने में ही जीवन की महनता है ये संसार नश्वर है जो बनाएं वे एक न एक दिन मिटे गाही शायद इस तथे को सामने रखकर हमारे यां कहा गया है कि संसार की माया से मो रखना दुख का मूल है तुमारी इतनी हिदायतों के और अपनी सारी सतरकता के बावजूद मैं उसे नहीं बचा सका इसे अपने दुरभागे के तरिक और क्या कहूं यह सब कुछ मेरे ही हाथ होना था आशू भरी आँखों के कारण शब्दों का रूप एसपष्ट से एसपष्टतर होता जा रहा था और मेरे हाथ का आप रहे थे अपने जीवन में यह पहला अफसर था जब मैं इस परकार किसी की मिल्ट्टू का समचार पढ़ रही थी मेरी आँखें शब्दों को पार करती हुई जल्दी जल्दी पत्र के अंतिम हिस्से पर जा पड़ी धैरे रखना मेरी रानी जो कुछ हुआ उसे सहने की और भूलने की कोशिश करना कल चार बदे तुमारे पचास उर्पै वाले सेट के दोनों प्याले मेरे हाथ से गिर कर तूट गए अन्नु अच्छी है शिगरी हम लोग रवाना होने वाले है एक मिनट तक मैं हत बुद्धी सी खड़ी रही समझी नहीं पाई कि यह क्या से क्या हो गया यह दूसरा सदमा था जो ही कुछ समझी मैं जोर से हस पड़ी किस परकार मैंने बुद्धी को सत्ते से अवगत कराया यह सब मैं कोशिश करके भी नहीं लिख सकूँगी पर वास्तुकता जानकर बुद्धी भी रोते रोते हस पड़ी पाँच आने की सुराई तोड़ देने पर नोकर को बुरी तरह पीटने वाली भुआ जी पचास रुपय वाले सेट के प्याले टूक जाने पर भी हस रही थी दिल खोल कर हस रही थी मानो उन्हें स्वर्क की निधी मिल गई हो दोस्तो हम उम्मीद करते हैं कहानी आपको पसंद आई होगी कहानी को आप अपने दोस्तों के साथ परिवार के अन्ने सदस्यों के साथ शेयर कीजिए लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ मेरा नाम है मनोज भाटिया आते रहिएगा कहानियों का सिलसिला यूँ ही चलता रहेगा